दोस्तों अगर बात करें सैमसंग की J series, तो J series में सबसे ज़्यादा बिकने वाला पीस वो था J2। आप देख सकते हो स्क्रीन पे ये मेरे हाथ में है, बहुत ही छोटा फ़ोन है और उस वक्त उसकी डिमांड बहुत ही ज़्यादा थी।
और hey guys, welcome to back my channel. कैसे हो आप लोग? उम्मीद करूंगा आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं J7 Prime का। वैसे आपको पता ही होगा ये फ़ोन लॉन्च हुए लगभग 19 सितंबर 2016 को ये सेट लॉन्च हुआ था और आज चल रहा है 2022। तो उस हिसाब से देखा जाए तो उस सेट को लॉन्च हुए लगभग 6 साल हो गए हैं। तो 6 साल बाद में, आज से 6 साल पहले जो फ़ोन की जो कंडीशन थी वो आज यूँ की यूँ कंडीशन है या नहीं, इसमें क्या क्या हेर फेर हुआ, इसमें कौन कौन से अपडेट नए आए हैं, तो आज हम इसी फ़ोन का रिव्यू करने जा रहे हैं। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होना है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना, काफ़ी मजा आने वाला है।
गाइस देख सकते हो स्क्रीन पे ये रहेगा J7 Prime phone, जो कि आज से 6 साल पहले लॉन्च हुआ था और उस बात को बीते आज 6 साल हो गए हैं। तो 6 साल बाद में उसकी जो कंडीशन क्या है, आज उसके बाद में क्या अपडेट आए क्या अपडेट नहीं आए, तो मैं आपको पूरा डिटेल के साथ बताता हूँ। तो देख सकते हो इसका जो बैक पैनल रहेगा वो ब्लैक कलर का रहेगा और इसका जो बैक पैनल रहेगा वो मेटल का बना हुआ रहेगा। और यहाँ पे रहेगा पावर ऑन ऑफ का बटन रहेगा, यहाँ पे वॉल्यूम अप डाउन का बटन रहेगा और उसी के साथ में यहाँ पे हेडफोन का जैक रहेगा और यहाँ पे माइक्रो USB रहेगा। और उसी के साथ में अगर ऊपर के साइड में देखेंगे तो यहाँ पे कुछ नहीं, पूरा प्लेन दिखाई दे रहा है। तो अभी मैं आपको फ़ोन को शुरू करके दिखाता हूँ। तो देख सकते हो हमारा फ़ोन शुरू हो चुका है। तो देख सकते हो शुरू होने के बाद में जो फ़ोन की जो कंडीशन है, फ़ोन की जो पोजीशन है और फ़ोन किस टाइप से दिखाई देता है वो इस टाइप से दिखाई देगा। देख सकते हो आप स्क्रीन। तो देख सकते हो ये रहेंगे उसके अंदर फंक्शन, उसको थोड़ा सा ऐसे अपन करेंगे तो यहाँ पे भी आपको फंक्शन दिखाई दे रहे होंगे। तो उसी के साथ में एक कैमरा भी रहेगा जो कि 13 मेगापिक्सल का रहेगा और 13 मेगापिक्सल बोले तो बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि आजकल जितने भी एंड्रॉइड फ़ोन आ रहे हैं उनके भी 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा रहता है। अगर उनका कंपेरिजन, उनके फ़ोन के कैमरे का कंपेरिजन अगर J7 Prime के कैमरे से कर दिया जाए तो मुझे लगता है कि J7 Prime का कैमरा बहुत ही बढ़िया रहेगा, बहुत ही लाजवाब रहेगा। मैं आपको उसके कैमरा की जो क्वालिटी है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। खैर आज के टाइम पे तो कैमरा जो उसका धुंधला दिखाई देगा, लेकिन फिर भी कैमरा ठीक ठाक दिखाई देगा। तो देख सकते हो ये रहेगा उसका 13 मेगापिक्सल का कैमरा। अभी आप देख रहे होंगे इसकी क्वालिटी कोई खास नहीं है, तो मैं आपको बता दूं ये थोड़ा ओल्ड फोन है। उस फोन को रिलीज हुए 6 साल हो गए है और 6 साल बाद में अगर ये क्वालिटी आ रही है बोले तो लाजवाब है। तो आप समझ सकते हो 6 साल बाद अगर ऐसी क्वालिटी आ रही है 13 मेगापिक्सल की, तो 6 साल पहले कितनी अच्छी आती होगी। तो अभी मैं आपको उसका फ्रंट कैमरा भी मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा। तो देख सकते हो गाइस ये रहेगा उसका फ्रंट कैमरा, जिसको आप सेल्फी कैमरा भी कह सकते हो। वैसे आज से 6 साल पहले उसकी जो कैमरा क्वालिटी थी सेल्फी कैमरे की बहुत ही बढ़िया, बहुत ही लाजवाब थी। वैसे ये फ़ोन बहुत ही जूना हो गया, बहुत ही पुराना हो गया। इस हिसाब से देखा जाए तो इसकी जो क्वालिटी है थोड़ी सी ख़राब हो गई है। इसमें अगर टॉप फीचर्स की बात करें, इस फ़ोन के अंदर स्पेशल टॉप फीचर्स की बात करें तो पहले नंबर पर आता है फिंगरप्रिंट सेंसर। देख सकते हो स्क्रीन पे यहाँ पे रहेगा फिंगरप्रिंट सेंसर और मैक्सिमम 90% जो फ़ोन का जो सेंसर रहता है वो यहीं पे रहता है। तो उसको टॉप स्पेशल फीचर्स में इसलिए गिना जा रहा है क्योंकि इसका जो फिंगरप्रिंट का जो सेंसर का जो वर्क है बहुत ही फास्ट और बहुत ही तगड़ा है। अगर इस फोन में दूसरे टॉप फीचर्स की बात करें तो वो रहेगा साइड माउंटेड स्पीकर। तो देख सकते हो स्क्रीन पे यहाँ पे रहेगा साइड माउंटेड स्पीकर। करें अगर स्पीकर की, तो स्पीकर की जो क्वालिटी रहेगी बहुत ही लाजवाब और बहुत ही शानदार रहेगी, क्योंकि आजकल जितने भी लेटेस्ट एंड्रॉइड फोन आ रहे हैं उनके अगर स्पीकर का कंपेरिजन अगर सैमसंग J7 Prime से किया जाए तो सैमसंग J7 Prime बहुत ही आगे जाता है, बहुत ही, क्योंकि इसकी जो क्वालिटी है बहुत ही लाजवाब और बहुत ही तगड़ी है और बहुत ही शानदार है। तो मैं आपको प्रैक्टिकली स्पीकर की आवाज़ सुना के दिखाता हूँ। अगर आपको स्पीकर अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
उम्मीद करूंगा आपको स्पीकर की आवाज़ बहुत ही बेहतर लगी होगी। अगर बेहतर लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर ही देना। हम बात करेंगे मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक, तो आप समझ गए होंगे मैं बात करने जा रहा हूँ उसकी डिस्प्ले की। तो इसका जो डिस्प्ले का जो टाइप रहता है वो रहेगा TFT display रहेगा। उसका जो डिस्प्ले आप देख सकते हो, ये वाला जो डिस्प्ले रहेगा वो TFT display रहेगा। आजकल जितने भी लेटेस्ट एंड्रॉइड फ़ोन आ रहे हैं उनका जो डिस्प्ले का टाइप रहता है वो रहता है AMOLED रहता है, लेकिन उसका जो टाइप है वो TFT type है। क्योंकि पहले जो फ़ोन आते थे सैमसंग के, ज़्यादा करके उनका जो डिस्प्ले का टाइप रहता था वो TFT display रहता था। लेकिन कुछ भी हो, सैमसंग की डिस्प्ले की जो मजबूती रहती है बहुत ही बहुत ही तगड़ी रहती है, बहुत ही अच्छी रहती है। क्योंकि एक बार अगर गलती से हाथ से अगर नीचे गिर भी जाए फिर भी फ़ोन टूटने की जो संभावना रहती है बहुत ही कम रहती है। तो अभी हम बात करेंगे इस फ़ोन के डिज़ाइन की। तो इस फ़ोन का जो डिज़ाइन है वो डिज़ाइन कैसा है, तो हम बात करते हैं उसके बैक की। तो उसका जो बैक वाला जो पार्ट रहेगा वो मेटल का बना हुआ होगा। तो अभी हम बात करेंगे उसकी थिकनेस की। अगर थिकनेस की बात करें तो उसकी जो थिकनेस रहेगी 8.0 mm रहेगी। अगर हम उसकी चौड़ाई की बात करें, इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी है, अगर चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई रहेगी 75 mm रहेगी। तो अभी हम बात करेंगे फ़ोन के वजन की। अगर फ़ोन के वजन को तोला जाए तो फ़ोन का जो वजन रहेगा 167 ग्राम रहेगा, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा है और इतना ज़्यादा भी नहीं है। तो अभी हम बात करेंगे फ़ोन के हाइट की। फ़ोन की जो हाइट रहेगी यहाँ से लगाकर यहाँ तक वो कितनी रहेगी। अगर हाइट की बात करें तो हाइट रहेगी 151.7 mm रहेगी। अभी हम बात करेंगे फ़ोन के कलर की, क्योंकि अभी मेरे पास में जो अवेलेबल कलर है वो रहेगा ब्लैक। तो उसके अलावा जो कलर रहेगा वो रहेगा गोल्ड कलर, जो अभी मेरे पास में अवेलेबल नहीं है। तो इसमें दो कलर रहेंगे, ब्लैक और गोल्ड कलर। डिस्प्ले की साइज़ की अगर बात करें तो देख सकते हो स्क्रीन पे इसकी जो डिस्प्ले की जो साइज़ रहेगी वो रहेगी 5.5 इंच रहेगी। वैसे आज से 6 साल पहले 5.5 इंच जो डिस्प्ले की जो साइज़ रहती थी बहुत ही ज़्यादा हुआ करती थी, और आज के टाइम पे जितने भी फ़ोन आ रहे हैं उनकी डिस्प्ले की जो साइज़ रहती है मिनिमम 6.5 इंच रहती है। तो पता ही होगा आजकल जितने भी लेटेस्ट एंड्रॉइड फ़ोन आ रहे हैं उनकी डिस्प्ले की साइज़ रहती है कम से कम 6.5 इंच रहती है। लेकिन आज से 6 साल पहले जितने भी जो एंड्रॉइड फ़ोन आ रहे थे, सैमसंग का ले लो, MI का ले लो, वीवो का ले लो, उनकी जो डिस्प्ले की साइज़ रहती थी 5.5 इंच बहुत होती थी। अभी हम बात करेंगे नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी। तो नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी में पहले नंबर पे आता है वाईफाई। देख सकते हो स्क्रीन पे इसके अंदर वाईफाई का ऑप्शन भी है और उसी के साथ में इसमें वाईफाई डायरेक्ट का भी ऑप्शन है और मोबाइल हॉटस्पॉट का भी ऑप्शन रहेगा। तो अभी हम बात करेंगे उसके ब्लूटूथ की। तो देख सकते हो स्क्रीन पे ये रहेगा उसका ब्लूटूथ, जो कि ब्लूटूथ का ऑप्शन भी रहेगा और उसके अंदर ब्लूटूथ का जो वर्जन रहेगा YES V4.1 इसमें जो ब्लूटूथ का वर्जन देखने को मिलेगा। उसी के साथ में इसमें वॉल्ट भी आपको देखने को मिलेगा। अगर USB connectivity की बात करें तो मास स्टोरेज आपको देखने को मिल जाएगा और USB charging भी मिलेगा। उसी के साथ में आपको माइक्रो USB 2.0 आपको देखने को मिल जाएगा।
अगर हम स्टोरेज की बात करें तो इसमें 16 GB का स्टोरेज रहेगा और उसी के साथ में 32 GB का भी स्टोरेज रहेगा। इसमें दो वेरिएंट रहेंगे, एक 16 GB का भी रहेगा और 32 GB का रहेगा। और इसमें जो रैम रहेगी वो कंपलसरी जो कॉमन रहेगी वो रहेगी 3 GB रहेगी। अगर बैटरी की कैपेसिटी की बात करें तो उसकी जो बैटरी की कैपेसिटी 3350 mAh है। आपको पता होगा आजकल जितना भी लेटेस्ट एंड्रॉइड फोन आ रहे हैं उनकी जो बैटरी की कैपेसिटी रहती है 5000 mAh। अगर MI Vivo की जो बैटरी है उनका कंपेरिजन अगर सैमसंग की बैटरी से की जाए तो मुझे लगता है कि सैमसंग की बैटरी उनसे बहुत ही ज़्यादा बेहतर है।
दोस्तों अगर बात करें सैमसंग की J series, तो J series में सबसे ज़्यादा बिकने वाला पीस वो था J2। आप देख सकते हो स्क्रीन पे ये मेरे हाथ में है, बहुत ही छोटा फ़ोन है और उस वक्त उसकी डिमांड बहुत ही ज़्यादा थी। और J2 के बाद में अगर पीस की बात करें तो वो था J7, जो कि अभी मेरे पास में है नहीं, नहीं तो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता। और J7 के बाद में जो पीस ज़्यादा बिका उस वक्त मार्केट में सबसे ज़्यादा जो डिमांड थी वो थी J7 Prime की। तो आप देख सकते हो J7 Prime भी मेरे पास में है, जो कि उस वक्त उसकी डिमांड बहुत ही ज़्यादा थी। तो बात करें अगर सैमसंग के J series की, तो आज भी लोग सैमसंग J series का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं। अगर किसी के पास में J2 होगा तो किसी के पास में J5 होगा, अगर किसी के पास में J7 होगा तो किसी के पास में J7 Prime होगा, लेकिन होगा जरूर। अगर आप भी इनमें से अगर एक हो, अगर आप भी सैमसंग J series का फ़ोन को यूज़ कर रहे हो तो कमेंट करके जरूर बताएगा। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।